ओके, सो आज की वीडियो भाई सबने कमेंट सेक्शन में पूछा था और ये आ चुकी है फुल फ्लैश वीडियो है ये Xiaomi Pad 5 की। ये Xiaomi pad है, ये इसका keyboard है और ये इसका Stylus है। और साथ में भाई काफ़ी सारे Stylus हमारे पास, आपको इसका जवाब भी मिलेगा। जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। टू बी ऑनेस्ट अच्छा हुआ आपने कमेंट सेक्शन में इसकी डिमांड की, because इसको एक्सपीरियंस कर रहा था मैं पिछले दो चार दिन से, और अगर मैं इसको एक्सपीरियंस नहीं करता सो काफ़ी कुछ मैं मिस कर देता। Thank you. और अगर आप नए हैं चैनल पर सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो आप भी काफ़ी सारी चीज़ें मिस कर देंगे। डबल thank you. सारा कुछ शेयर करता हूँ। मेरे पास है six G B RAM, two fifty six G B storage. एक और आता है six G B RAM one twenty eight G B storage के साथ, उसकी प्राइसिंग है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। ऑफर के साथ थोड़ी प्राइसिंग और कम हो सकती है, आप देख लेना। और ये जो Stylus है ना, इनका प्राइस है वो है सिक्स थाउजेंड। और वहीं पे जो इनका keyboard है उसकी जो प्राइसिंग है वो है टू थाउजेंड रुपीज़। और Unboxing सबका हो चुका है। मैं चाहता हूँ इस वीडियो में एक ही वीडियो देनी थी मुझे, मैंने सोचा सारा कुछ जितना हो सकता है मैं बेटर से बेटर शेयर करने की कोशिश करता हूँ आपको। एप्पल आईपैड ओएस बनाता है और यहाँ पर हम लोग बात करने वाले हैं एंड्रॉयड में क्या होता है। जैसे मैं काफ़ी टाइम से samsung का है मेरे पास, वन यूआई में भी काफ़ी सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन मिलते हैं मल्टीटास्किंग के, बट ये भाई महंगे वाला था, इसमें कुछ चीज़ें अलग है, वो पहले शेयर करना चाहूँगा। ओके, सो यहाँ पर इनकी अगर बात करें, देखो सबसे पहले ये मी यूआई है, बट यहाँ पर क्लीन है। ये वाले मैंने सॉफ्टवेयर खुद इंस्टॉल किए हुए हैं। यहाँ पर गूगल की एप्लीकेशंस आती हैं, मी शेयर है, और इनके जो खुद के कुछ एप्लीकेशन है जरूरी है, ये वाले तो चाहिए ही। और ये हाँ सिक्योरिटी वाला आता है इनका, लेकिन जो जो मैं कभी यूज़ नहीं करता खैर। और यहाँ पे ऐप ड्रावर नहीं दिख रहा होगा आपको, लेकिन आप चाहें तो वही जैसे मी यूआई में होता है ना, ऐप ड्रावर का भी ऑप्शन इनेबल कर सकते हो, आपके ऊपर है। और यहाँ पर मिलता है Mi U I thirteen, Android eleven based है ये। बाकी Xiaomi ने कहा भाई एंड्रॉयड ट्वेल्व एल का अपडेट आएगा इसके अंदर, लेकिन वो बात की बात है, अभी जो मिल रहा है वो मैंने आपको बताया। अब मैं इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ दिखाऊंगा जो आपको थोड़ी इंटरेस्टिंग लग सकती हैं अगर आप एंड्रॉयड टैबलेट में मतलब इंटरेस्ट रखते हैं। ये मी यूआई की तरह ही है, राइट से यहाँ से कंट्रोल सेंटर, लेफ्ट से यहाँ से आपका नोटिफिकेशन पैनल, और ये डॉक सिस्टम मिलता है। एंड यहाँ पे आपको सीधा इन्होंने फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन दे रखा है मल्टीटास्किंग के लिए। जैसे एक मैंने ये ओपन कर दिया, एक मैंने ये ओपन कर दिया, तो कुछ इस तरीके से रिसाइज कर सकते हैं जो भी साइज़ आपको सेट करना हो, या फिर आप चाहें तो फुल स्क्रीन पे यहाँ से चला जाएगा। इनको हाफ ऑफ स्क्रीन में भी सेट कर सकते हैं। काफ़ी आईपैड से मिलता जुलता है। जैसे फॉर एग्जांपल आप यहाँ पे ब्राउजिंग कर रहे हो, राइट, ब्राउजिंग करते करते आपको याद आता है कि आपको अभी ये इन्होंने ऐसे दे रखा, तीन बटन टाइप है, इससे मिनिमाइज हो जाएगा। और यहाँ राइट से या फिर यहाँ से लेफ्ट से आप यहाँ से डॉक सिस्टम निकाल सकते हैं। यहाँ से उठा के आप इसको मिनी विंडो में ओपन कर सकते हैं एक, और मैक्सिमम आप ओपन कर सकते हैं दो, क्योंकि ये तो क्रोम पहले से ओपन है। यहाँ पे हम दो कोई भी एप्लीकेशन ओपन कर सकते हैं। इनको यहाँ से आप इधर उधर कस्टमाइज़ कर सकते हो, मिनिमाइज़ कर सकते हो। लेकिन मुझे सबसे ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्या लगा, फॉर एग्जांपल आप गैलरी में हो और गैलरी में मिनिमाइज़ करने का एक तरीका तो ये है, लेकिन दूसरा तरीका क्या है, थ्री फिंगर से अगर आप स्वाइप करते हो तो इस तरीके से मिनिमाइज हो जाएगा। थ्री फिंगर से आप इधर उधर करते रहो, आपकी रिसेंट एप्लीकेशन खुलती रहेंगी। ये देखो आप यहाँ आईपैड ओएस में, आई मीन मी यू आई ओ एस में, जो भी बोलेंगे इसको, अरे मतलब है वही Mi U I but hybrid वाला है। तो वीडियो टूल बॉक्स मिलता है अलग अलग एप्लीकेशन पे इनेबल करने के लिए। मैंने यूट्यूब पे इनेबल किया, तो कोई अच्छा चैनल अगर आप देख रहे हैं मतलब, सो इस वीडियो को जैसे आप देख रहे हैं ना, तो यहाँ से एक ऑप्शन आता है, देखो इस ऑप्शन में जाके आपको रिकॉर्डिंग, स्क्रीनशॉट, इवन इसको स्क्रीन कास्ट करना हो, या फिर आप ना कलर्स को चेंज कर सकते हो भाई लाइव देखते हुए। ब्लैक एंड व्हाइट कर दिया मैंने। और ये कुछ एप्लीकेशंस भी है भाई, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे लाइट रूम ओपन करना है, ये टैप किया मैंने, यहाँ मिनी विंडो में ओपन हो जाएगा। और आपके मन में आ रहा होगा तो जो मी यू आई मिलते हैं ना, डुअल ऐप, सेकंड स्पेस, उसके बाद ऐप लॉक, वो सारे फीचर मिलेंगे। अभी नंबर है भाई, सबसे पहले कीबोर्ड की बात करें, प्राइस के अकॉर्डिंग क्वालिटी बहुत अच्छी लगी मुझे और सॉफ्ट है, और साथ में ये कीबोर्ड है, इसमें कोई भी ऐसे आपको अलग से ट्रैक पैड वगैरह नहीं मिलता। इसमें वैसे वाला फीचर भी है, जैसे इसको क्लोज करते हो ना तो ये लॉक हो जाएगा, और इसको हटाते हो तो आपका फेस अनलॉक मैंने लगा रखा फॉर एग्जाम्पल, तो अनलॉक हो जाएगा। टैबलेट के नीचे थ्री पिन है, कीबोर्ड में भी ऐसे थ्री पिन होना चाहिए, तो वो यहाँ है, ऐसे कनेक्ट करना पड़ता है। बिना इस केस या कीबोर्ड के यूज करते हैं तो इसका फाइव वन वन यानी कि ऑलमोस्ट पाँच सौ, आधा किलो का है टैबलेट। अगर आप ये केस लगा लेते हो एट सेवेंटी फाइव ग्राम का हो जाता है। तो एक अच्छा ऑप्शन है सेफ्टी के लिए, बट और बेटर डिजाइन हो सकता था। अलग से ऑप्शन मिलता है Stylus एंड कीबोर्ड का। कीबोर्ड शॉर्टकट्स यहाँ पे आपको काफी सारे दे रखे हैं, खुद भी ऐड कर सकते हो शॉर्टकट। ये ज्यादा कूल लगा। जैसे फॉर एग्जांपल यूट्यूब है, मैं इसको यहाँ जाके इस पर टैप करता हूँ, जो बटन मैं सेलेक्ट करूँ ये, और मैं वाई प्रेस कर देता हूँ, वाई फॉर यूट्यूब, ओके। बस ये बटन के साथ वाई मैं प्रेस करूंगा, यूट्यूब ओपन हो जाएगा, सिंपल। अब नंबर है Xiaomi के Stylus या फिर स्मार्ट पेन कह सकते हैं इसको। स्पेशली अगर इसका काम ना हो तो फिर आप इसे इग्नोर कर सकते हैं। बाकी मैं बताता हूँ क्या कैसे काम करता है। तो ये इसका टिप है जो हल्का सा प्रेस होता है, जिसको अगर यहाँ ऊपर रखते हैं ना तो भाई ये ऐसे चार्ज होने लग जाएगा, ये देखो। और ऊपर नीचे दो क्लिक बटन बनी हुई है। जैसे आप अगर ब्राउजिंग कर रहे हो तो ये ऊपर वाले बटन को अगर मैं प्रेस करके रखता हूँ तो लाइक कुछ इस तरीके से स्क्रीनशॉट ले सकता हूँ। बाकी जो ऑप्शंस होते हैं इसको स्क्रीनशॉट के वो मिलते हैं। और जो बॉटम वाला बटन है अगर मैं इसको प्रेस करके रखता हूँ ना तो ये देखो कह रहा है tap the screen to start writing, मतलब कहीं भी टैप करूँगा सो ये इनका नोटपैड टाइप खुल जाता है Xiaomi वाला। तो यहाँ पे Xiaomi पेन से आप नोट्स बना सकते हैं। एप्पल पेंसिल बिल्कुल काम नहीं करेगा और आप क्यों ही खरीदोगे, इससे महंगा ही है। लेनोवो का जो पेंसिल आती है इससे भी भाई आप अपना काम कर सकते हो। देखो ब्लूटूथ में Xiaomi पेन कनेक्टेड दिखा रहा है ना, कई लोग पूछ रहे थे क्या ये काम करेगा, नहीं भाई ये ब्लूटूथ में नहीं दिखाता कनेक्ट का ऑप्शन। आप इससे लिख सकते हैं बट स्मार्ट features काम नहीं करेंगे लेनोवो वाले से, और samsung वाला भी काम नहीं करता, ये सब अमरीकी है। <laughs> या तो आप Xiaomi वाला खरीदो स्मार्ट features के साथ, या कोई थर्ड पार्टी जैसे कम बजट में आते हैं ना मार्केट में, वो किसी पे भी चल जाते हैं ये सब। लेकिन ये बजट वाले में देखो यहाँ पर ये वन नोट में तो काम नहीं करता, लेकिन कीप नोट्स में ये ऐसे ड्रॉ हो जाता है, लेटेंसी ज़्यादा मिलती है इसमें। सो बेसिकली ये टच स्क्रीन यूज़ करने के लिए ज़्यादा काम आता है और इनका जो खुद का नोट्स एप्लीकेशन आता है उसमें भी ये काम कर रहा है। बाकी जो Xiaomi वाला आता है ना, लेटेंसी कम देखने को मिलती है, लेकिन मिलती है। तो आप चाहें तो नोट्स बना सकते हैं बिल्कुल, और ये पाम रिजेक्शन के साथ आता है। तो ये सारी चीज़ें बतानी जरूरी लग रही थी मुझे इसके साथ। अब बात करेंगे हार्डवेयर क्या दे रखा है इसके अंदर। snapdragon 870 काफ़ी स्टेबल था, snapdragon 720 काफ़ी स्टेबल था, इवन snapdragon 860 भी काफ़ी स्टेबल था। थ्रोटल टेस्ट देख रहे हो आप,
काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम ये है, ये ग्राफ नीचे <laughs> क्यों नहीं जाता भाई, बहुत सही आ रहा है। 860 स्टेबल था अपने टाइम का, सो वो चीज़ दिख रहा है।
मेरे हिसाब से snapdragon 870 के साथ आया होता तो एक लॉन्ग टाइम के लिए और बेटर हो सकता था, लेकिन सच्चाई यही है कि अगर ये लोग snapdragon 860 नहीं देते ना तो प्राइस शायद कंट्रोल ही नहीं कर पाते। तो वही पुराना आउटडेटेड प्रोसेसर लेकिन पावरफुल प्रोसेसर लिया और इसको थोड़ा मैनेज किया। तो ये snapdragon 860 के साथ आता है भाई, और L P D D R four X RAM, U F S three point one storage. आपने देखा होगा जब भी हम ऐसे ऐसे वीडियो देते थे लाइक एंड्रॉयड टैबलेट की, तो इतना स्मूथनेस तो आपने नोट मतलब किसी में देखा ही नहीं होगा। ये देख सकते हो आप, एप्लीकेशन जो ओपन हो रहा है, क्लोज हो रहा है, समटाइम्स वही देखो मी यू आई अभी क्रैश कर गया ये। सो वो छोटी छोटी कई बार दिक्कतें मुझे मिली, बट इतना फास्ट कोई भी एंड्रॉयड टैबलेट नहीं होता इस रेट में। तो ये काफ़ी स्मूथ फील होता है 120 हर्ट्ज वगैरह के साथ। वैसे मेरे पास कई सारे टैबलेट है, मैं टैबलेट में Gaming करना टू बी ऑनेस्ट पसंद नहीं करता, मतलब मेरे हाथ उतने अच्छे से कंफर्टेबल फिट नहीं होते, शायद आधा आधा की बात होगी। लेकिन हाँ 860 के साथ आपको जो मैक्सिमम सेटिंग मिलती है वो सारे मिल जाते हैं। इवन जो जायरोस्कोप है ना, ये देखो काफ़ी रिस्पॉन्सिव है, काफ़ी सही है, क्योंकि अगर मैं आपको दिखाऊं प्रॉक्सिमिटी नहीं मिलता, इसके अंदर सिम लगता नहीं है, कॉल तो आप करोगे नहीं, पहले मैंने देखा हुआ, पहले लोग करते थे, शुरू शुरू में टैबलेट आए थे। लेकिन उसके अलावा सारे सेंसर यहाँ मिलते हैं, बढ़िया है, मतलब बढ़िया चलेगा गेम, डोंट वरी, क्योंकि हीटिंग वगैरह टेस्ट कर रहा था ना तो सही है, ऐसे ओवर हीट नहीं कर रहा है। उसके बाद सारे टैबलेट का एक्सपीरियंस करने वाले डिस्प्ले पे, तो डिस्प्ले में भी ये आपका जो टैबलेट है ये पीछे नहीं है। 10.95 इंच यानी कि ऑलमोस्ट 11 इंच का 120 हर्ट्ज IPS display, ये WQHD प्लस है और 10 बिट डिस्प्ले है ये, 500 निट्स के साथ आता है डिस्प्ले ब्राइटनेस। आउटडोर में भी आपका काम चल जाएगा, सुपर ब्राइट नहीं लगेगा बट आपका काम चल जाएगा। कहीं कहीं मैंने देखा भाई 600 निट्स भी बता रहे हैं, लेकिन ऑफिशियल वेबसाइट पे 500 निट्स मेंशन था तो वो मैंने शेयर किया। वीडियो वॉचिंग एक्सपीरियंस काफ़ी सही आता है, व्यूइंग एंगल भी काफ़ी अच्छे हैं यहाँ पर, उम्मीद से बेटर निकली भाई ये डिस्प्ले, तो यहाँ पर डिस्प्ले से आपको शिकायत नहीं होगी। इनफैक्ट अगर बात करें यहाँ पे H D R support, Widevine L one, even Dolby Vision का भी सपोर्ट मिल जाता है। तो ये था इस टैबलेट का एक्सपीरियंस। अब इसका फिजिकल ओवरव्यू की बात कर लेते हैं। मेरे हाथ में कुछ ये साइज है इसका, बॉक्सी पैटर्न को फॉलो करता है ये, साइड में मेटल फ्रेम है, यहाँ वॉल्यूम बटन, ऊपर पावर बटन, और ये 2 3 4 स्पीकर का support, and back side plastic है ये मैट फिनिश के साथ। Type C charging, 3.5 mm jack नहीं मिलेगा, सिम इसके अंदर नहीं लगता, वाईफाई मिलेगा, डुअल वाईफाई, आई मीन 2.4 और 5 गीगाहर्ट्ज दोनों।
खड़ी सुथरी लागे घर में तू बैठ के जाइए।
सो बेस हल्का कम है, बहुत ज़्यादा कम नहीं है, लेकिन स्पीकर काफ़ी लाउड फील होता है, डॉल्बी एटमॉस के सपोर्ट वगैरह के साथ आता है। और टैबलेट में इतने चौड़े बेजल्स मिलते हैं भाई, जो जरूरी है किसी भी टैबलेट के लिए मेरे हिसाब से। तो आईपैड से काफ़ी हद तक ऐसे थोड़ी चीज़ें मतलब टच देने की कोशिश की गई है, लेकिन मुझे समझ नहीं आता कमियां क्यों कॉपी कर लेते हैं। तो फ्रंट कैमरा हमेशा मेरे हिसाब से किसी टैबलेट में यहाँ होना चाहिए, एप्पल वाले भी यहाँ ऊपर देते हैं, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम में टैबलेट हम ऐसे यूज़ करते हैं जो सामने ज़्यादा सही हो सकता था। बाकी 8 मेगापिक्सल फ्रंट में है और ये पीछे आपको दो दिख रहे हैं, बट एक ऐसे ही है डिज़ाइन के लिए, एक है 13 मेगापिक्सल कैमरा।
ये सेल्फी कैमरे की वीडियो है 1080p 30 FPS और ये मेन कैमरे से वीडियो है, ये 4K 30 FPS तक जा सकता है मेन कैमरे से। कहीं भी वीडियो कॉल या कुछ भी करते हो तो आपको एक आइडिया लग जाएगा।
तो लाइट ना मैंने थोड़ी रूम में कम कर दी है, ये बिना फ्लैश के, ये है फ्लैश के साथ, तो थोड़ी डिटेल बेटर मिल जाती है। इसके अंदर भाई ऐसे डॉक्यूमेंट स्कैन मोड भी दे रखा, डॉक्यूमेंट्स वगैरह के लिए, नोट्स बनाने के लिए। टैबलेट नोट्स वगैरह के टाइम या फिर नोटबुक की फोटो क्लिक करने के लिए होता है, ना कि ऐसे मस्त फोटोज क्लिक करने के लिए, उस वे से सही दिया गया है। बाकी बैटरी बैकअप कैसा रहा, 8720 ऑलमोस्ट 8700 एम ए एच की बैटरी है, बैटरी बैकअप अच्छा आ रहा है। बस एक जगह मुझे नोटिस हुआ कि अगर इसको आप रख देते हो ना ऑन करके, या फिर मतलब शट डाउन नहीं है, क्या बोलते हैं स्टैंड बाय टाइम बोलते हैं ना, जैसे रात को रख के सो गए, इस टाइम में भी क्या करता है बैटरी थोड़ा ड्रेन कर जाता है। रात भर में कई बार देखा मैंने 8% या 10% तक ड्रेन कर देता है। तो ये थोड़ा सा लगा मुझे कमी कि हाँ इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए था। तो ये था भाई Mi Pad 5 का कंप्लीट एक्सपीरियंस। काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा मुझे, काफ़ी अच्छा लगा मतलब यूज़ करके इसको। कहीं ना कहीं आईपैड तो आपको पता ही है अपनी जगह, उनका जो आईपैड ओएस है या लॉन्ग टर्म अपडेट है या फिर उसका जो प्रोसेसर है वो डेफिनेटली अपनी जगह उसको एक एंड्रॉयड टैबलेट से बेटर बनाता है। लेकिन एंड्रॉयड टैबलेट में एक जगह खाली पड़ी थी कि कोई तो आए 30,000 से नीचे जिसमें कम से कम स्पेशली परफॉर्मेंस तो बेटर मिले हमें। तो अगर आप इस टैबलेट को देखना चाहते थे, आप अपने लिए वेट कर रहे थे, मेरे हिसाब से आप बिल्कुल देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं लगी मुझे जिस रेट में आता है। अगर एंड्रॉयड टैबलेट आप बाय करना चाहते हो, हाँ वेट करना तो रियलमी की तरफ से भी जरूर आएगा, Xiaomi के डायरेक्ट रास्ते पे चलता है रियलमी। सो कब आएगा वो सब बात की बातें हैं, बट अभी की डेट में ये अच्छा लगा। आपको वेट करना तो वेट भी कर सकते हो, आपके ऊपर है। मैंने सारा एक्सपीरियंस शेयर कर दिया। आई होप वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।